Hey guys, welcome to my channel Kabir's garden. Friends, आज हम बात करेंगे purslane या portulaca के प्लांट के बारे में कि इन्हें सर्दियों में कैसे बचाएं। फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है ये गर्मियों का प्लांट है। इसके ऊपर बहुत सारे अलग-अलग कलर के फ्लावर आते हैं और सर्दियों में ये प्लांट डोरमेंसी पीरियड में चला जाता है, लेकिन कुछ-कुछ प्लांट अपने कलर भी चेंज कर लेते हैं। देखिए, जैसे कि मेरा जो ये प्लांट है ये थोड़ा पर्पल कलर का हो चुका है। फ्रेंड्स देखिए, सर्दियों में मेरे प्लांट ने कलर चेंज कर लिया है, तो अब मैं इसे सर्दियों में डायरेक्ट सनलाइट में रखूँगा। उससे ये प्लांट बहुत ही ज़्यादा ग्रीन हो जाएगा और बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा। अब हमारा यही सवाल उठता है कि हम इसे अगले साल के लिए सेव कर सकते हैं। तो हाँ फ्रेंड्स, हम इसे अगले साल के लिए सेव कर सकते हैं। वैसे तो हम इसे सीड से सेव करते हैं, लेकिन वो थोड़ा लंबा प्रोसेस है, इसलिए हम इसे इसकी कटिंग से ग्रो करेंगे। हम इसे अपने घर में हाउस प्लांट की तरह ग्रो करेंगे। हम इसकी नवंबर से दिसंबर में कुछ कटिंग कट करके गिलास लेकर उसमें पानी डालकर उसमें ये कटिंग लगा देंगे और अपने घर में खिड़की के पास रख देंगे। फिर हम फरवरी में वो जो कटिंग है उसकी रूट भी आ जाएगी, फिर हम उसे किसी पोट में लगा सकते हैं। फिर हमारे अगले साल के लिए कटिंग सेव हो जाएगी। फ्रेंड्स देखिए, मैंने इस प्लांट की कुछ कटिंग ग्रो की थी। अब ये तो बहुत ही ज़्यादा ग्रीन है और मेरा जो ये प्लांट है इसने कलर चेंज कर लिया है। फ्रेंड्स, ऐसे ही हम इसकी कटिंग से इसे अगले साल के लिए सेव कर सकते हैं, या फिर अगर हमें इसी प्लांट को ही सेव करना है तो हम इसके ऊपर सूखी घास से इसे ढक देंगे। सर्दियाँ जाने के बाद हम घास हटाएंगे तो हमारा प्लांट अच्छे से ग्रो होता रहेगा, बहुत ही हरा भरा रहेगा। फ्रेंड्स, हमें इसमें ड्रेनेज होल सिस्टम का भी खास ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि इस प्लांट को ज़्यादा नमी पसंद नहीं होती, ज़्यादा पानी से ये प्लांट ख़राब हो सकता है, इसलिए हमें इसके लिए वेल ड्रेन मिट्टी का भी यूज़ करना चाहिए। और देखिए फ्रेंड्स, मेरा जो ये प्लांट है इसमें नीचे से और बेबी प्लांट आते जा रहे हैं, ये अच्छे से ग्रो होता जा रहा है। ऐसे ही हम इसे अगले साल के लिए सेव कर सकते हैं। वैसे तो ये बहुत ही अच्छा एक हैंगिंग प्लांट है, मैंने इसे हैंगिंग बास्केट में ग्रो किया हुआ है, लेकिन देखिए मैंने इसे यहाँ से ऊपर से वायर से बांध दिया है, इसलिए ये एक प्लांट के रूप में हो चुका है। फ्रेंड्स, अगर हम इस प्लांट की अच्छे से केयर करते हैं तो ये बारह महीने चलने वाला प्लांट है। अगर हमें इसके ऊपर ज़्यादा फ्लावर चाहिए तो हम इसे डायरेक्ट सनलाइट में रखेंगे। दूसरा, जो इसके सूखे हुए फ्लावर होते हैं हम उन्हें कट कर देंगे, उससे इस प्लांट पर बहुत ही ज़्यादा फ्लावर आएंगे। और अगर हमें इस प्लांट को ग्रो करना है तो इसे अच्छे से ग्रो होने के लिए एक से दो महीना गर्म मौसम चाहिए होता है, इसलिए या तो हम इसे गर्मियों में ग्रो करेंगे। अगर हम इसे पतझड़ के टाइम पर ग्रो करते हैं तो ये ग्रो नहीं होता है और इसमें फ्लावर भी नहीं आते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.